हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और अपना अपना ख्याल रख रहे हैं। आज की वीडियो में आप सभी जानने वाले हैं कि आप अपने specificperson को कैसे जल्द से जल्द manifest कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि डेली का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप वीडियो को वॉच कर पाएँ। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कि कैसे हम हमारे specificperson को जल्द से जल्द आकर्षित कर सकते हैं, अपनी तरफ manifest कर सकते हैं अपनी लाइफ में। सबसे पहला तरीका, खुद से प्यार कीजिए। जी हाँ, और ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जब तक आप खुद से प्यार नहीं करते हैं, आपसे कोई और प्यार कर ही नहीं सकता। इसलिए सबसे पहला कदम उठाइए और खुद से प्यार करना सीखिए। मैं अपने हर वीडियो में क्यों कहती हूँ कि आप खुद से प्यार कर रहे होंगे, सिर्फ इसलिए कि जब आप खुद से प्यार करना शुरू करते हैं, जब आप सेल्फ लव स्टार्ट करते हैं, तो सिर्फ आपका पार्टनर ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया आपकी दीवानी होती है। अगर आपको जानकारी नहीं है तो बता दूँ, सेल्फ लव में इतनी ज़्यादा ताकत है कि दुनिया का कोई भी पर्सन जिसे आप अपनी तरफ आकर्षित करना चाहते हैं वो होगा, डेफिनेटली होगा। बस आप खुद से प्यार करना शुरू कर दीजिए। आप उतना खुद से प्यार कीजिए जितना दूसरों से एक्सपेक्ट कर रहे हैं। जैसे ही आप करना शुरू करेंगे, आप देखेंगे कि जिन जिन लोगों के पीछे आप भागा करते थे कभी, वो सारे लोग आपके पीछे भाग रहे हैं। और ये कोई घमंड करने वाली बात नहीं है, बल्कि ये खुश होने वाली बात है, क्योंकि ऐसा इसलिए हो रहा है, आपने खुद को जाना है, खुद को समझा है, खुद को प्यार किया है। जैसा कि आपने बचपन से सुना होगा कि हर इंसान के अंदर परमात्मा का वास होता है। जब आप अपने अंदर के यूनिवर्स को, अपने अंदर के ब्रह्मांड को, परमात्मा को प्यार नहीं कर रहे हैं, रिस्पेक्ट नहीं दे रहे हैं, तो क्या आपको लगता है कि वो खुश होंगे और आपकी तरफ कोई भी आकर्षित होगा? जब आपका मन खुश नहीं है, आपका दिल खुश नहीं है, तो यकीन कीजिए आपसे कोई और ना तो खुश हो सकता है और ना ही आपकी तरफ आकर्षित हो सकता है। इम्पॉसिबल है ऐसा करना। अब सेल्फ लव में क्या-क्या आता है ये भी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि सेल्फ लव मतलब ऐसा ही नहीं कि आप दूसरों के बारे में सोचो ही ना, बस खुद के ही बारे में सोच रहे हो, सेल्फिश हो गए हो। तो सेल्फ लव और सेल्फिश होना दो अलग-अलग चीज़ें हैं। सेल्फ लव मतलब आप खुद से तो प्यार कर ही रहे हैं, बाकी लोगों से भी प्यार कर रहे हैं। लेकिन सेल्फिश लोग क्या करते हैं, सिर्फ खुद से प्यार करते हैं, बाकी के बारे में नहीं सोचते हैं। तो आपको वो नहीं बनना है। अगर आप लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करना चाहते हैं, चाहते हैं कि सभी लोग आपसे प्यार करें, तो आप पहले तो खुद से प्यार कर रहे हैं, ओके।
आपने खुद से प्यार कर लिया। अब आप जितना खुद से प्यार कर रहे हैं उसी तरह दूसरों से भी प्यार कीजिए। अगर आप किसी से प्यार चाहते हैं तो आपको नहीं लगता कि आपको भी उससे प्यार करना चाहिए? मैं ये नहीं कह रही कि आप जाके चिल्ला चिल्ला के बोलो कि मैं आपसे प्यार करती हूँ, प्यार करता हूँ, ऐसा नहीं करना है। आपको अपने दिल से हार्ट टू हार्ट कनेक्ट होना है और जब भी आप किसी भी पर्सन के लिए दिल से प्यार फील करते हैं तो यकीन कीजिए सेम फीलिंग उसके अंदर भी जगती है। वो चाहे कितना भी आपसे लड़ाई करे, झगड़े करे, कितना भी सेपरेशन हुआ हो, कितने भी टाइम से बात ना हो रहा हो, लेकिन जब ऐसे आप किसी से प्यार करते हैं ना कि आपने खुद की एनर्जी को सबसे पहले तो बूस्ट किया, अपनी एनर्जी को चेंज किया, एकदम प्योर बनाया, पॉजिटिव किया एंड आप खुद से प्यार कर रहे हैं, सेल्फ लव कर रहे हैं, उसके बाद आप दूसरों से भी प्यार कर रहे हैं, उसके लिए प्यार फील कर रहे हैं, तो क्या लगता है कि सामने वाला आपकी तरफ आकर्षित नहीं होगा? ज़रूर होगा। तो सेल्फ लव में सबसे पहले आपने खुद से प्यार किया, दूसरा काम आपने दूसरों से भी प्यार किया। अब सेल्फ लव में कुछ चीज़ें और आती हैं, जैसे आप खुद से प्यार कर रहे हैं तो आप किस तरह से प्यार कर रहे हैं ये भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है। सिर्फ प्यार ही फील करना इम्पोर्टेंट नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो करनी होती हैं सेल्फ लव में, जैसे खुद को तैयार करना, मतलब खुद का केयर करना, अपने बालों का केयर करना, अपने स्किन का केयर करना, अपने नेल्स का केयर करना। सेल्फ लव में ये सारी चीज़ें आती हैं। इसके अलावा आप कभी-कभी बहुत अच्छे से तैयार होंगे, जैसे आप किसी पार्टी में जाने वाले हैं, अच्छी सी ड्रेसिंग सेंस, अच्छा सा हेयर स्टाइल, अपने नेल्स को बहुत अच्छे से सजाया हुआ है, मतलब बिल्कुल एकदम फिट एंड फाइन, जैसे आप किसी पार्टी में जाने वाले हो। यकीन कीजिए धीरे-धीरे आपको लगेगा ना कि आपको किसी और की ज़रूरत ही नहीं है, आपको खुद से प्यार हो जाएगा। और ये सारे चेंजमेंट देख के काफ़ी सारे लोग सवाल करते हैं, अचानक से ये परिवर्तन कैसे, घर में कौन तैयार होके रहता है? साफ जवाब है, मैं रहता हूँ, मैं रहती हूँ। क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हम दूसरों के यहाँ जा रहे हैं तभी हम अच्छे कपड़े पहने, अच्छे से तैयार हों, दूसरों को दिखाना हो तभी हम ऐसा करें। हम दूसरे के लिए क्यों कर रहे हैं? हम इतना दूसरों से एक्सपेक्ट क्यों कर रहे हैं? अगर आप हर चीज़ दूसरे के हाथ में दे के छोड़े रहोगे कि मैं तैयार हूँ तो मुझे कोई देखने वाला चाहिए, अगर मैं सैड हूँ तो मुझे कोई हंसाने वाला चाहिए, प्यार करने वाला चाहिए, आप ऐसा सोचो ही मत। आप खुद में ब्रह्मांड हो और आप खुद से सैड हो सकते हो तो खुद से हंस भी सकते हो। अगर दूसरों से उम्मीद कर सकते हो कि दूसरे लोग मुझसे प्यार करें तो आप खुद से भी प्यार कर सकते हो। क्योंकि आपको डीमोटिवेट करने के लिए सबसे जो पहली चीज़ है ना वो है उम्मीद, कि आपने किसी से बहुत ज़्यादा उम्मीद लगा ली।
और वो आपकी उम्मीद पूरी नहीं हुई, सामने वाला इंसान उस पर खरा नहीं उतरा, तो आप डीमोटिवेट फील करने लगे, आप सैड हो गए, आप डिप्रेशन के शिकार हो गए। क्या आपको ये सारे वर्ड सुन के अच्छा लग रहा है? इरिटेट नहीं हो रहे हैं आप कि कोई इंसान ऐसा कैसे हो सकता है? तो अभी से भी संभल जाइए, वरना अगर आपने अपना रिमोट कंट्रोल किसी और के हाथ में दे दिया और जब वो चाहे तो आप हंसे, जब चाहे तो रोए, जब चाहे तो डिप्रेशन के शिकार हो जाए, अगर आप ऐसा करोगे तो यकीन मानो आपसे कोई बंदा या कोई बंदी ट्रू लव कर ही नहीं सकती, क्योंकि आप उसके लायक ही नहीं हो। जब आप सेल्फ लव करना शुरू करते हैं तो आपके अंदर एक पॉजिटिव ऊर्जा का निर्माण होता है, जिससे लोग आकर्षित होने लगते हैं। लोगों के मन में ये सवाल उठने लगता है कि अचानक से इसके अंदर ये क्या, कौन सा चेंजमेंट आया है जो हमें इसकी तरफ आकर्षित कर रहा है, क्या है? सब लोग जानना चाहते हैं, आपकी तरफ आकर्षित होते हैं, पूछते हैं, आपसे प्यार करते हैं, प्यार जताते हैं। अगर आप चाहते हैं, सचमुच सीरियस हैं कि आपसे कोई प्यार करे, तो सबसे पहले सेल्फ लव शुरू कर दीजिए। अगर आप उन लोगों में से हैं जो सेल्फ लव जानते ही नहीं, सबसे पहले दूसरों का करो फिर खुद का करो, सही है भाई, लेकिन खुद का भी करो, ये भी इम्पोर्टेंट है। और खुद का कहाँ से आप शुरू कर सकते हैं? अगर अगर आप बिल्कुल ज़ीरो हैं खुद से प्यार करने में, तो आप अफर्मेशन लगाइए, बोलिए कि मैं खुद से बहुत प्यार करती हूँ, मैं बहुत खूबसूरत हूँ, मैं एक पॉजिटिव लाइट हूँ, मैं एक मैग्नेट हूँ। बोलिए तो सारी चीज़ें आकर्षित होंगी। अगर बोलने से भी फील नहीं हो रहा है आपको कि आप खुद से प्यार कर रहे हैं, आप अभी तक डीमोटिवेट या डिप्रेशन के शिकार हुए पड़े हैं, तो आप लिखना शुरू कर दीजिए, क्योंकि लिखने से चीज़ें बहुत जल्दी manifest होती हैं। तो आप लिखिए कि मैं बहुत खूबसूरत हूँ, मेरी एनर्जी बहुत पॉजिटिव है, मेरा वाइब्रेशन हाई है, मैं एक प्योर लाइट हूँ, मैं सनशाइन हूँ, मैं खुद से बहुत प्यार करती हूँ। आप लिखना शुरू कीजिए, हर रोज़ लिखिए, मॉर्निंग में लिखिए, नाइट में लिखिए, बस लिखिए, जितना आप लिख सकते हैं लिखिए। आप जितना ही लिखेंगे उतना ही आकर्षित करेंगे। तो लिखिए। अगर आप इस तरह की वीडियो में इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ नेक्स्ट वाली वीडियो में। तब तक आप सभी खुद से बहुत सारा प्यार कीजिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए, पॉजिटिव रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you and thanks for watching. Love you all. Bye.